सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल रिवीवाला को और बेल आइकन दवाना मत भूलिएगा लेटेस्ट रिव्यूज वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब आप सबका आपके अपने चैनल रिवीवाला पर जहां पर मिलेगी आपको बहुत रिव्यूज एक्स्प्लैनेशन्स टॉटोरियल्स और भी पहुत कुछ तो चलिए दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आज की इस वीडि अबलोग दिया था कि पोन क्या है उसका एक लोग दिया था इस फोन मैं क्या क्कि किस तरससे हैं न गवर मैंने उस वीडियो में आपसे प्रॉमेस किया था lungenग्यार आपकी पेलिदयरों करों रहुड तो और वाला आपकी लिवहाए इस फोन की 1 डिव्यू लेके तो किसे हैं और वी चोटीं मूटे चीज़े मैं कवर करने कोशीच करूंगा तो वीडियो में पूरे लास्थ बने रही है वीडियो को लास्थ तक जरूर देखेगा और इनके अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज इसको लाइक ज़रूर करेगा अगर अच्छी लगे तो सिर्फ और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिभी वालों को सब्सक्राइब बॉक्स की रेडमी नॉट इट काफी 3D प्रिंटिंग पून है ऐसा लग रहा होनी बाहर आ जाएगा यह रेडमी नॉट 8 मेंशन है यहां पर और और बॉक्स की बात करें तो यहां पर देख सकते होंगे काफी कुछ यहां मेंशन है जैनल स्पेसिफिकेशन जो है और चार्जर है और स्नेप्ट्रेगन वालकॉम स्नेप्ट्रेगन 665 AI प्रोसेसर है बहुत ही बैटरीन है अपने सेग्मेंट में एप्षिन ब्लू इसका कलर है चार्ट चॉंसर्ट वेरियंट है यानि 4GB रैम और 64GB इंटरनल है इसकी 64GB यहां पर मैं कुछ और MRP दिखा देता हूं यहां पर MRP जो है वो 12,999 यानि 13,000 MRP है तो इस प्राइस सेग्मेंट में बात करें तो बहुत ही बैटरीन फोन लेकर आया रेडमी बहुत ही बैटरीन फोन है तो चलिए मैं इसे ओपन करता हूं और आपको इसका एक डीटेल रेव काफी अच्छी पैकिंग है बाक्स जो फोन की है बहुत ही बैटरीन है रेविव वाला चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो है लाइक जरूर करना चलिए मैं इसे ओपन करता हूं और यह रहा है बाक्स का ओपनिंग वाव भेंगर तो यह कवर दिया हुआ है इसमें और यह रहा है इसका सॉफ्ट केस है इसमें सिम इजेक्शन टूल भी एसी में मेरा में फोन है तो फोन की मैं रिव्यू करूंगा यह रहा हमारा मुवाइल फोन बहुत ही पैटरीन पैकिंग है फोन का लोग बहुत ही शानदार आप देख सकत तो चारजर तदू ऐसा इन तो चार्जर आपकी फास चारजडर नहीं रहें यहां पर बहुत ही स्वाइट पैकिन होती इसी वर्चस थोड़ा सा कैमरा हम गया तो यह रहा दोस्तों यहाँ पर इसका चारजर तोड़ा सा स्प्रिकिकिकिशन आप देख सकते होंगे और सेगे तो इसक्रीन शॉट आप ले लिए बिल्कुल और यह रहा है यहां पर इसका टैटा केबल टैटा केबल की क्वालिटी बहुत ही शांदार है बहुत ही हाड केबल है लेकिन सॉफ्ट अच है और यह रहा यूजबी इसका पोर्ट काफी सॉलिट पोर्ट है इसकी मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ यह टाइप सी वेरिएंट है यहां पर ठीक है तो बॉक्स के अंदर आपको यह से मिलेगा एक चार्जर है डेटा केबल है सेम इजेक्शन टूल है यूजर काइड है और इस सॉफ्ट के इस कवर है चली मैं बॉक्स को साइड रखता डुक है फोन का काफि स्चांदार रों क्रीपिंग यह ब्लाक है लेकिन येगिन नेप्चुन ब्लू है एक तरस लेड लाइट के तरह यह इंडती अब्लिक बहूतर है और इस साइड बात करें आपको यह यहां पर volume a volume down button है और यहां पर आई लिखके से ना यहां या पात करएंप्र आपको मिलता है और यहां पर बात डेले तो यह सीम देखे ये सीम एजिक्शन पॉइंट है यहां लगा सकते हैं और बैक की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है इस पीकर सब को मिल जाएंगे राइप सी केबल है और यह आपका आपस पोर्ट है और ब्लकुल और पैट पैनल की बाद करेंगे दियार पैतरीन वहाँ भी बैठरीन अब देख सकते होंगे मैंने से अपने हाथ मिलिया है बहुत ही बेत्रीन प्रैनल का लुक है काफी अच्छी लुक है फोन की बहुत ही है बहुत ही ग्रिपी है आप देख सकते होंगे बहुत ही आराम से हाथ में आ जाती है यहां पर आपको मिल जाता है रेडिमी का लोगो और यह आपका फिंगर्प्रिंट स अब ते फोन ओन हो चुका है दोस्तों अब रेडमी ने अपने नोट सेवन सीरीज निकाली थी नोट सेवन बहुत ही चर्चिस सीरीज है काफी अच्छी कासी सेल होई थी उसकी उसके बाद रेडमी नोट 8 निकाला लेकिन प्राइस सेग्मेंट काफी कंपनी ने सो समझ की तो यह हमारा फोन ओपन हो चुका है तो दोस्तों डिस्पले की क्वाल्टी बहुत अच्छी है बहुत शार्प डिस्पले आपको यह मिलता है तो तोना सा मैं आपको ओवर्व्यू दिखा देता हूं चुछोगा ऑफ यह बिल्कुल डिस्पले की क्वाल्टी बहुत बैतरीए ने और है यह देकिए है इसे शार्प दिस्पले दिया है और और अमारे चैंश म लगाए हुए जीओ का जीओ फोर्ग हैं में स्टावर फुल बता रहा है तो यह हमारा फोन ओपन हो चुका है तो यह हमारा दोस्तों फोन आपके सामने डिस्प्ले की क्वालिटी आप देख सकते होंगे बहुत ही अच्छी डिस्प्ले इसकी दी गई है थोड़ा सा मैं डिस्प्ले कम करता हूं तब लुक आएगा इसका अच्छा बिल्कुल तो तो यह फोन की डिस्प्ले है यहां पर मिल जाती आपको 6.3 इंचिस की कम्प्लीट डिस्प्ले है यह कुछ मैं स्प्टेस्फिकेशन सापको बता देना चाहता हूं तो यहां पर आपको 6.3 इंचिस की डिस्प्ले आपको मिलेगी और 1080 इंटू 2280 यानि 1080 बड़े 2200 की इस तरग से आप कह सकते हैं जैसे सैमसंट रिता है हां यह सूपर एमोलेड इस्क्रीन नहीं है क्योंकि जितने भी सूपर एमोलेड स्क्रीन से वह सिर्फ सैमसंग ही बनाते है यह फिर भी डिस्प्ले की कॉलटी बहुत अच्छी है प्रोसेसर की बात करें तो यहां पर इस चैमरे की कॉलिटी यहां पर आपको मिलेगी और जो रियर कैम है वह भी मैं आपको बता देना चाहता हूं इस टूरेज की बात करें तो 64ZB का इंटर्नल आपको मिलता है यहां पर आपको दिखा देना चाहता हूं कि हम इसका फाइल मेनेजर ओपन करते हैं और और इसक्सटी फूर जीवी का आपको बैटरी 4000 एमेज और एंड्रॉइड की बात करें तो एंड्रॉइड 9 पाई लगवें एंड्रॉइड 10 का भी वर्जन इस पर अपडेटेड है ठीक है और फुल एच्टी प्लस की स्क्रीन है क तो यह बहुत ही अच्छी बात है और बैटरी लाइफ इसकी बहुत अच्छी है कमेंट सेक्शन में दिया गया है आप गैजेट्स 360 पर जाके चेक कर सकते हो मैंने खुद इसकी यूज़ किया है तो बहुत ही बैटरी इसकी लाइफ है तच काफी स्मूथ है आप देख सकते है जो भी 4GB RAM है काफी अच्छी उसकी हो है और और मैं कुछ इस प्रेसिफिकेशन आपको बताते ना चाहता हूं और वेट इसका 188 ग्राम है तो अपने प्राइस सेग्मेंट और साइच की आप से वेट इसका काफी अच्छा है बैटरी नॉन रिमोबल है गाईस तो आप चानते ही होंगे कि आप जितने फून मार्केट में आ रहा है मैक्सिम सारे फून के बैटरी नॉन रिमोबल भी रह और अच्छी बात है कि फ्रंट में भी गोरिला गलास है यह दोनों गुरिला घॉलास है आप शाएं से पता कर सकते हो यह गोरिला घ्लास की ही क्वॉलिटी तौह सुर्ण तो यह गोरिला ग्लास की क्वाल्टी है और कुछ मैं आपको बता देने चाहता हूं एक्स्ट रेसी जो है वो 19 इस्टू 5 इस्टू 9 का रिश्यू है और प्रोसेसर औक्टा कोर आपको प्रोसेसर मिलता है यहां पे ठीक है वालकॉम स्नैपड्रेगन 665 इसका वो है क्या खता ह हूं प्रोसेसर का क्वाल्टी चार चाहूंसा ट्रेम है आप इसे एक्सपेंडेबल जो स्टूरेज है दोस्तों वह 512 जी भी तक है चली मैं आपको एक गैजेट्स एंडी टीवी बेस का एक रेव्यू दिखा देता हूं तो रेड्मी नॉट है एक गैजेट्स एंडी आपको इसलिए दिखा रहा हूं ताकि चीजों के मैं बहुत अच्छे समझा सकूँ और आपको बता सकूंगी इसमें किस तरह से चीजे हैं तो 6.3 इंचेस की फूल डिस्प्ले है यह डिस्प्ले जो आप देख रहे हैं यह 6.3 इंचेस की है और 10 1822280 की इसकी वह पिक्सल क प्रोसेसर जो है यहां पर आपको कॉल्चुम स्नेप ड्राइगन मिल जाता है 665 जो आपने आप में बहुत ही बैतरी क्वालिटी की प्रोसेसर है आप जानते होंगे कि मीडिया टेक के जो प्रोसेसर सोते है उनकी क्वाल्टी थोड़ी हल्की रहती है लेकिन वाल्गॉम स् यह प्रेंट कैम्रा आपको थर्टीए ने मेगा पिक्सल मिल लियाता है जो थर्टीए मेगा पिक्षल कैमरी की क्वाइटी है रियर के वी आपको पोटी एट व्लस आपे और ब्रांड देख सकते होंगे जयोमी है रेड्मी नोट 8 ठीक है 29 अगस लॉंचिंग देठ है इस पे और ताइमेंशन आप देख सकते होंगे वेट 188 ग्राम है तो बहुत ही बैटरी ने इसका वेट दिया है बैटरी कपस्टी 4000 mAh किया है इसके और स्क्रीन साइच जो प्रोसेसर जो है यहां पर ओक्ता को आपको प्रोसेसर मिल जाता है रेम 4GB है और माई 512GB तक आप इसे एक्सपेंड कर सकते हो अगर आप चाहो तो इसमें 512GB का मेमोरी कार्ड लगा सकते हो तो माइक्पोडी कार्ड स्लोड अलग से दिया गया ठीक है रियर केमरा की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो 48 मेगापिक्सल आपको रियर कैमरा जो में क्यामरा वह मिल जाता है फोकस्ट है 1.79 है 8 मेगापिक्सल फोकस 2.2 2 megapixel 2.4 and 2 megapixel 2.4 तो बहुत ही अच्छा आटो फोकस में है रियर फ्लेश फ्रेंट क्रेंट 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 मेगा पिक्सल एफ 2.0 यानि सेल्फी के लिए फोन बहुत ही बैटरी नोने वाला है अंड्रोइड 9Pi है और वाइफाई भी है इसमें वाइफाई है एक जिरो टेकर टाइप सी है यूएस्बी नहीं है मैं फिर से बता दे रहा हूं जिसे फोन्स आ रहे है टाइप सी टाइप सी एक अप्रेटेड वर्जन है यूएस्वी का बहुत ही फास्ट चार्जिंग होती इस से अप्सटे फोन्स है ड्यूल सी में यह 4G दोनों में सपोर्ट है मैसमिल फोन साथ या तो उसमें 1 104 सपोर्ट करेंगे यह नों सी में लगेगा च्रिशी फोलर्जी सब कुछ सब करेगा जिए बहुत ही बैतरी नहां सेंसर से इस में फेस ऑन लॉक है फिंकरिंट रिं भी बैतरीन फोन है इस सेगमेंट में और चली क्या क्या क्यालिटि आपको दिखाता हूं कि क्या है इसकी और चीज़े किस तरह से हैं तो मैं एक केमरे का टेस्ट करता हूं यहाँ पर यह हमें ना हमने ओपन कर लिया है और यह रहा हँ तो मैं कैमरे के टेस्ट करता हूं तो यह कैमरा है हमारा कैमरे की क्वाल्टी वाख़ी काफी शानदार है हम देख सकते होंगे जो कैमरे की क्लियर्टी वह बहतरी ने 48 मेगापिक्सल अगर आप यहां पर जाना चाहूं तो समय से उपर करता हूं ताकि आपको दिखा सकूँ और बैटर तरीके से बिल्गुल तो अब आप देख सकते होंगे यह कैमरे की क्वाल्टी है बहुत ही शानदार काफी क्रिस्प और क्लियर ही मेश है कैमरे में आपको एक 48 मेगापिक्सल कॉप्शन मिलता है अकर आप चाहो तो उस पर क्लिक कर लो तो क्लियर्टी और बढ़ जाएगी तो बहुत ही बैदरीन क्वाल्टी है ठीक है पोट्रेट मोड है ठीक है आप नाइट मोड भी सेलेट कर सकते हो पैनरामो मोड है प्रो अब बना सकते हो जैसे शॉट वीडियो फ्लेटफॉर्म हुआ मोस के लिए टकाटक के लिए हर देश्लो मोशन रिकॉर्डिंग भी है बहुत बहुत भैदरी आप देख सकते होंगे लेडियलेट फ्लैश कर रही है वीडियो की जहां तक हम बात करें तो यहां फिडियो भी फोटो प्लिक करके दिखाना चाहता हूं कि मैने या और यह है कि कि अब देख सकते हूं कि फोटो तो बिनकुल फॉट नहीं रहे रोस्तों बिलकुल फटो की सबसे च्छी क्वाटी ए कि उसके जो पिकसल से वर डिसी रब नहीं हो बेल्गुल पहुत क्रिस्प और फोटो पोटो बिल्कुल तो कैमरे की क्वालिटी अपने साथ से बहुत बहुत ही बेथरी नहीं ठीक है और वीडियो में भी आपको दिखा देने चाहता हूँ जोगी मैंने एक छोटा से वीडियो क्लिप शूट किया है अम दिख सकते होंगे बहुत ही बैठरीन वीडियो की क्वालिटी इसकी एक है और देखिए टू टैम्स जूम का भी ऑप्शन दिया आप इससे जूम भी कर सकते हो अपनी हिसाब से जहां से आपको जैसी जरूरत पड़े तो टेक है टॉर्च आउन भी आप कर सकते हो देखो टॉर्च आउन हो गया स्वोन का कोई जोब नहीं अपने प्राइस सेग्मेंट के हिसाब से कैमरा बहुत ही बहुत ही बैतरीन है और अगर बागी चीजों की बात की जाए जैसे की तो यहां पर देख सकते हो मैं कोई चीज़ेंगे फ्लैसलाइट की क्वालिटी बहुत अच्छी है अब देख सकते एकाउंट अलग से आप एसेस कर सकते हों कुल है एकाउंट इन सिंक्राइजिशन है और अबाट फोन की बारें बात करें तो डिवाइस नेम डेड़ी नोटेट इस टिक है 64GB और स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो मैं आपको यहां पर मेंशन करा देता हूं अक्टाफोर मैक्स 2.1 गिगाहस्ट का प्रोसेसर है बहुत ही बैटरीन है इंटर्नल स्टोड़ सिक्स्टी फोर जी भी है टोटल आप देख सकते होंगे और राहम फोर जी भी किया है रेड में नोटेट यह बैटरीन है अपनी हिसाप से और ब्लोटूट आपको यहां मिल जाता है कई तरह से पोड़ेफोल होट्सपॉर्ट आप यूज कर सकते हो लॉक स्क्रीन डिस्प्ले पासवर्ट सेक्योर्टी एप्स बैटरी बहुत ही बैटरीन सेटिंग्स के ऑप्शन्स किये गया है आप अपनी हिसाप से कस्टमाइज कर सकते हो किया है तो लोग की बात प्र मैं इस्टोर ऑपन किया फ्लिपकार्ड ऑपन किया शेयर टोपन किया वाट्सटेप ओपन किया तो यह इप्स है यह वान टाइम ट्लियर का ऑप्शन है यह बहुत बैतरी नहीं ठीक है और अगर हम खुछ पात करें इसका जैसे की कैमरा मैंने आप कुस्टेट कर दिया बैटरी की क्वालिटी काफी अच्छी है डिस्पले बहुत अच्छा है ऑपरेशन काफी स्मूथ है इसमें जो 4G RAM में वाखरी लगता है कि हाँ यार 4G RAM आप इस्तमाल कर रहे हो और सेटिंग्स में मैंने कुछ आपको पताना नहीं बहुत ज़्यादा गूगल पी मलब बैतरी फोन है लोग आप इसका देखिन है बहुत ही शांदार लुक है इस फोन की बहुत ही बैतरी लुक है तो अगर आपको बारा या तेरह जार के सेग्मेंट में बारा के इंदर कोई फ इस अब यांग सा नोदे है कि फोन फोन की झाल फोन की ये वह नहीं होगा है दोस्तों यह रहा Redmi Note 8 का एक complete, full, detailed, honest review वाला की तरफ से तो आप वीडियो सेक्षिन में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी अगर यह आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो चुकि यह homemade वीडियो है मैं बहुत ज़्यादा professional तरीके से वीडियो नहीं बनाता हू तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो, विडियो वालों को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही पेश्रीन प्रडूट के साथ ंंबॉक्सिंग भी हो सकती है रिव्यू भी वह सकता है ठीटोरियल भी रोसकता है और भी बहुत कुछ तब तक लिए रिलाक्स रही है आप जैन अला धरे है एंधर वा तैंकियो